Hello my dear students, I hope आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि हमारा syllabus कहाँ तक हो गया है और क्या-क्या वो चीज़ है जो हम लोगों का अब तक बचा हुआ है। ठीक है, यानी कि हमारे channel पे कौन-कौन सा, अ, चैप्टर कवर कर दिया गया है और कौन-कौन सा चैप्टर बाकी है और कब तक वो कवर हो जाएगा। That means कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है जिससे कि आपको एक तो ये आइडिया मिल जाएगा कि क्या-क्या वीडियो आपको channel पे अवेलेबल मिल जाएगा। आप पहले ढूंढ रहे थे, अभी नहीं मिल रहा था, कैसे उसको खोजना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो बिना देर के आज के क्लास को हम लोग स्टार्ट करते हैं, यानी आज के वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला जो यहाँ पे हम लोग चीज़ समझ लेते हैं वो ये कि हमारा फिजिकल साइंस में जो है वो क्या-क्या आने वाला है 2021 में। देखो जो भी मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे वो सारा का सारा 2021 पे बेस्ड होगा। ठीक है, तो 2021 में क्या-क्या आ रहा है और क्या-क्या कवर किया गया है इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे यहाँ पे। तो सबसे पहला यहाँ पे देखो फिजिकल साइंस। फिजिकल साइंस में ये 8 चैप्टर हमारा माध्यमिक में आ रहा है 2021 में, और ये आठों का आठों चैप्टर जो है वो बहुत पहले ही कवर अप करवा दिया गया है channel पे। तो आपको ईच एंड एवरी चैप्टर जो है वो channel पे मिल जाएगा। अगर आप channel पे ढूंढना नहीं चाहते हो तो आपको डायरेक्टली कैसे मिलेगा, तो डायरेक्टली आपको सिंपली क्या करना है कि चैप्टर का नाम लिखना है और उसके बाद लिखना है बाई ConceptEra, बस इतना लिखना है आपको, सर्च में आपको मिल जाएगा। ठीक है, बाई ConceptEra ऐसे लिखना है, यानी आपने लिखा behaviour of gases by ConceptEra तो आपका ये वाला वीडियो आ जाएगा। अगर आपने लिखा लाइट बाई ConceptEra तो आपको ये वाला वीडियो मिल जाएगा। ठीक है, तो अगर आप ढूंढना नहीं चाहते उतना तो बस डायरेक्टली आप सर्च बॉक्स में लिखना, ये आपको वहां पे मिल जाएगा। बहुत ही आराम से आपको फर्स्ट नंबर या सेकंड नंबर पे वीडियो मिल जाएगा। ठीक है, तो यानी फिजिकल साइंस के बारे में बात करें तो फिजिकल साइंस में हमने पूरा syllabus कवर अप करवा दिया है 2021 के अकॉर्डिंग भी, और अगर आप नॉर्मल 2021 में अभी जस्ट आए हो तो आपके लिए भी फिजिकल साइंस का पूरा syllabus ऑलरेडी कंप्लीटेड है। ओके, इसके बाद आता है हमारा, अ, मैथमेटिक्स। तो मैथमेटिक्स में हम लोगों ने क्या-क्या अभी नहीं किया है वो मैंने यहाँ पे लिखा है। ठीक है, और ये किसके अकॉर्डिंग है, ये है 2021 के अकॉर्डिंग। ठीक है, ये है 2021 के अकॉर्डिंग कि हमने 2021 के लिए क्या-क्या कर रखा है और क्या-क्या नहीं किया है। तो अगर आप देखो सबसे पहला चैप्टर हमारा कंपाउंड इंटरेस्ट नहीं हुआ है हमारे channel पे, राइट सर्कुलर सिलेंडर नहीं हुआ है, स्फीयर जो है वो नहीं हुआ है। हाँ, राइट सर्कुलर सिलेंडर का पार्ट 1 जो है वो हमने पार्ट 1 जो है वो अपलोड हो गया था बहुत पहले ही, बट पार्ट 2 अभी तक अपलोड नहीं हुआ है, तो जल्द ही पार्ट 2 इसका अपलोड हो जाएगा। स्फीयर जो है वो हमारा अभी तक कवर नहीं हुआ है।
इसके बाद है पार्टनरशिप बिजनेस, ये भी हमारा कवर नहीं हुआ है, और राइट सर्कुलर कोन ये भी कवर नहीं हुआ है। यानी कि मैथमेटिक्स में हमारे पास कवर अप करने के लिए सिर्फ और सिर्फ पांच चैप्टर बचा हुआ है। इसके अलावा जो भी चैप्टर है वो सारा का सारा चैप्टर ऑलरेडी अपलोडेड है, ठीक है। तो आपको जस्ट क्या करना है, आपको सर्च बार में जाना है, वहां पे आप मान लीजिए आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन चाहिए तो आप सिंपली लिखो क्वाड्रेटिक इक्वेशन लिखो, और क्वाड्रेटिक इक्वेशन लिखने के बाद सिर्फ आप लास्ट में लिख लेना बाई ConceptEra, ठीक है। तो आपको जिस भी टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए सिंपली आप सर्च बॉक्स में लिखना quadratic equation by ConceptEra, या फिर आपका जो टॉपिक है आप वो लिखना और बाद में लिखना बाई ConceptEra, बस इतना आपको लिखना है, आपको वीडियो मिल जाएगा अगर वो बना हुआ होगा तो, ठीक है। ओके, दैट मीन्स कि मैथमेटिक्स में सिर्फ पांच चैप्टर हम लोगों का बचा हुआ है, इसके अलावा सारा का सारा कवर अप किया हुआ है। ओके, आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ मैं आप लोगों को बता दूं, हो सकता है आप लोग ये सोच रहे हो कि भैया इतना दिन से वीडियो क्यों नहीं डाल रहे थे। तो देखो हुआ ये कि हम लोग जो भी प्लान करके चल रहे थे, तो किस चीज़ का प्लान था हम लोगों का कि फेब में एग्जाम होगा, उसके अकॉर्डिंग हम लोगों को चलना है, ठीक है। फरवरी में एग्जाम होगा उसके अकॉर्डिंग चलना है। बट आप लोगों को पता है कि हमारा एग्जाम जो है वो फेब में नहीं हो रहा है। तो कब हो रहा है भैया एग्जाम? एग्जाम हो रहा है जून में, और ये बात तो आप लोगों को अब तक आराम से पता चल गई होगी, और मैंने भी इसके ऊपर वीडियो बनाया था एक प्रॉपर डिटेल में, आपको ये भी बताया था कि किस दिन कौन सा एग्जाम होने वाला है, ठीक है। तो चूंकि एग्जाम जून में हो रहा था तो जो मेरा प्लानिंग था वो पूरा का पूरा खत्म हो गया, तो न्यू फिर सारा कुछ सेटअप करना पड़ा। तो दैट्स वाई क्या हो रहा था, थोड़ा सा मैं डिस्टर्ब था कि आखिरकार किस तरीके से वीडियो बनाया जाए, और साथ ही साथ तो थोड़ी सी तबीयत ख़राब थी, इसके कारण मैं वीडियो नहीं बना पा रहा था। हो सकता है आज भी आपको आवाज़ उतना ज़्यादा आपको आवाज़ से समझ आ रहा हो शायद आज, ठीक है। खैर, मैथमेटिक्स में हमारा सिर्फ पांच चैप्टर बचा हुआ है जो कि बहुत जल्द कवर हो जाएगा हमारे चैनल पे, ठीक है। अच्छा, इसके बाद हमारा आता है लाइफ साइंस। तो लाइफ साइंस में देखो क्या है कि लाइफ साइंस में हमने जो जो बड़ा चैप्टर है वो सारा का सारा कवर अप कर लिया है, ठीक है। जैसे कि cell division and cell cycle आप लोगों को पता होगा कि कवर किया हुआ है, ठीक है। Cell division and cell cycle already cover किया हुआ है। और भी बहुत सारा चैप्टर जो है वो कवर किया हुआ है, जैसे नर्वस सिस्टम, उसको भी मैंने कवर अप कर दिया है पूरा डिटेल में। ओके, बच किया गया है हमारा, उसके बारे में बात करते हैं। तो लाइफ साइंस में देखो आपका बचा हुआ है यहाँ पे locomotion as a type of response in plant, ठीक है, as a type of response in plant, ये हमारा बचा हुआ है। ज़्यादा बड़ा नहीं है ये ये छोटा है और तो इसको हम लोग कवर अप कर लेंगे बहुत जल्दी। Locomotion as a type of response in animal है, सॉरी प्लांट वाला हम लोगों ने कवर अप कर लिया है, एनिमल वाला बचा हुआ है। प्लांट वाले में हम लोगों ने बहुत सारे का मोशन देखा, किसी का photo trapped, phototactic, phototropic, photonastic, ये सारा कुछ हमने वहाँ पे कवर अप किया था। अच्छा, नेक्स्ट चैप्टर जो बचा हुआ है वो हमारा है रिप्रोडक्शन चैप्टर। इसके लिए आप लोग बहुत ज़्यादा कमेंट भी कर रहे हो, तो ये भी बहुत जल्दी कवर अप हो जाएगा। इसके बाद जो चैप्टर है वो है sexual reproduction in flowering plant, important chapter है, इससे आपका शॉर्ट क्वेश्चन आता है, तो इसको भी हम लोग कवर अप करेंगे बहुत जल्द। और उसके बाद लास्ट चैप्टर हम लोगों का जो बचा हुआ है लाइफ साइंस में, that is growth and development, ठीक है। तो दैट मीन्स कि लाइफ साइंस का चार चैप्टर और maths का पांच चैप्टर, इस सब छोड़ के, यानी ये जो चैप्टर आपको दिख रहा है इसको छोड़ के आपका पूरा का पूरा syllabus maths का आपको मिल जाएगा channel पे, ठीक है। पूरा का पूरा syllabus आपको फिजिकल साइंस का मिल जाएगा channel पे, पूरा का पूरा लाइफ साइंस का syllabus मिल जाएगा channel पे, ठीक है। इसके बाद मैं डिस्कस करने वाला हूँ हिस्ट्री और ज्योग्राफी के बारे में, ठीक है, कि आखिरकार क्यों हिस्ट्री ज्योग्राफी को मैं फ्री में channel में अवेलेबल नहीं करवाया हूँ, क्या कारण है उसके पीछे और क्या वो फ्री होगा, क्या होगा नहीं होगा, वो सारा कुछ मैं आज आपसे डिस्कस करने वाला हूँ। तो अगर आप उसमें इंटरेस्टेड हैं तो आप वीडियो को कंटिन्यू कर सकते हैं। तो देखो यहाँ पे बात करता हूँ मैं कि हिस्ट्री का क्या है। तो हिस्ट्री का देखो कंप्लीट syllabus जो है वो ऑलरेडी कवर अप करवा दिया गया है और उसको जो है वो यूट्यूब पे फ्री में नहीं रखा गया है। कारण क्या है वो मैं अभी आपको एक्सप्लेन करता हूँ, बिकॉज आप लोगों को देखो मैक्सिमम बच्चे समझ गए कि क्या कारण है नहीं है, बट फिर भी बहुत सारे स्टूडेंट जो मेरे बहुत पुराने स्टूडेंट्स हैं वो लोग भी कमेंट कर रहे थे कि भैया आपने हिस्ट्री को पेड क्यों किया, उसको फ्री कर दीजिए, फ्री कर दीजिए, ठीक है। तो आई होप सो कि मुझे इसका आप लोगों को बताना चाहिए कि आखिरकार क्यों ये फ्री नहीं है, क्यों मैं इसके लिए आपको चार्ज कर रहा हूँ, राइट। अच्छा, तो पूरा का पूरा जो syllabus है हिस्ट्री का, सबसे पहले तो बता दूं मैं आप लोगों को, कंप्लीट syllabus टेस्ट के साथ, नोट्स के साथ आपको वेबसाइट पे मिल जाएगा। अब बात ये करते हैं कि भैया आपने जो यहाँ पे प्राइस रखा है वो क्यों रखा है, ठीक है, ये प्राइस आपने क्यों रखा है यहाँ पे, और ये भी प्राइस जो है वो इससे भी कम है जब आप वहाँ पे कूपन कोड वगैरह अप्लाई करते हो, ठीक है भाई द वे जो भी है, प्राइस क्यों है, क्यों फ्री नहीं है हिस्ट्री। तो देखो सबसे पहली बात तो ये है कि फ्री इसलिए नहीं है क्योंकि आप देख रहे हो कि वेबसाइट पे जो है वो एवरीडे कुछ ना कुछ डेवलपमेंट हो रहा है, ठीक है। कल तक वेबसाइट पे ये वाला चीज़ नहीं था, <laughs> आज ये वाला चीज़ है, ठीक है। इसके साथ साथ और बहुत सारा कारण है, बहुत सारा चीज़ इधर उधर लगता है। अगर आप मैच्योर होते तो आपको ये बात पता होता कि कोई भी चीज़ जो है वो फ्री में नहीं चल सकता है, ठीक है। आइदर मैं आपसे कुछ चार्ज करूं और कहीं और से कुछ मैं लूं, अब वो क्या हो सकता है, वो हो सकता है एड्स, ठीक है, यानी गूगल एड्स हो सकता है जो कि हमारे वेबसाइट पे दिख सकता है, जो कि अब तक मैंने नहीं लगाया है, क्योंकि गूगल एड्स अगर मैं लगाऊं वेबसाइट पे तो वेबसाइट जो है वो आप जैसे मान लो कि आप एक क्वेश्चन पेपर को ओपन करते हो तो आप आराम से उसको स्क्रॉल करके आराम से पढ़ लेते हो, आपको बिल्कुल भी कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। बट वहीं पे मैं अगर पंद्रह बीस एड्स लगा दूँ उसमें तो आपको एक इरिटेशन होगा, ठीक है, कि इतना एड्स क्यों देख रहा हूँ, आप कंफ्यूज हो जाओगे कि कौन सा ओरिजिनल कंटेंट है और कौन सा एड्स है, ठीक है।
तो फिलहाल के लिए हमने एड्स भी वहाँ से नहीं लगाया, तो वहाँ से भी कोई अर्निंग नहीं है। ओके, और यहाँ पे जहाँ तक बात है यूट्यूब के बारे में, तो आपको शायद पता हो या ना हो, बट यूट्यूब से जो है वो अभी कोई भी अर्निंग जो आप कह सकते हो उस टाइप का कुछ नहीं हो रहा है, अब तक हमारे हाथ में कुछ भी <laughs> नहीं आया है, ठीक है। खैर वो सारा कुछ अपनी जगह पे है। यहाँ पे हिस्ट्री इसलिए पेड है, सबसे पहली बात तो पेड है तो कितना पेड है, तो इतना कम है कि आपके वन मंथ के ट्यूशन के फी से भी कम है, इतना कम हिस्ट्री का कोर्स का फी है, ठीक है, मतलब लगभग ना के बराबर, बट फिर भी रखा गया है ताकि इससे क्या हो, एक तो आप आराम से पढ़ पाओ, ठीक है, आपको कोई भी फाइनेंशियल प्रॉब्लम ना हो, दूसरा ये कि हमारा जो सारा कुछ चल रहा है वो भी आराम से चलता जाए, ठीक है। बात समझ आ रही है? आई होप सो कि अब मैं आपको समझा पा रहा हूँ कि आखिरकार क्यों मैं हिस्ट्री को फ्री नहीं रखा हूँ, ठीक है। और जो भी कोर्स का फ़ी है वो भी बहुत ज़्यादा मैंने मिनिमम रखा है ताकि किसी को प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि स्टार्टिंग से ही मैं आपको यही बता रहा हूँ कि यहाँ पे जो भी मैं रख रहा हूँ बहुत ही मिनिमम फ़ी रख रहा हूँ ताकि कोई भी बच्चा इसको अफोर्ड कर सके, राइट। इसके बावजूद भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो रहा है, आप इतना भी अफोर्ड नहीं कर पा रहे हो, तब आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो, बट फ्री फोकट में आप मुझसे कांटेक्ट मत करना और कांटेक्ट करके ये मत बोलना कि भैया मैं अपने कोचिंग में पंद्रह सौ रुपये दे रहा हूँ और आपका ये कोर्स जो है वो महंगा है, ये बात मत बोलना, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स कॉल करके बोल रहे हैं कि भैया महंगा है। मैंने पूछा कि क्या हुआ, तो आपका कोचिंग का फ़ी कितना है, उन्होंने बोला पंद्रह सौ रुपये पर मंथ। तो अब आप बोलो क्या करना <laughs> चाहिए, ठीक है। तो हिस्ट्री का कोर्स पेड है बट पूरा का पूरा कोर्स अवेलेबल है। यानी कि देखो अगर मैं टोटल आपको बताऊं तो maths, ठीक है, physical science, okay, life science, okay, history, okay and geography, ठीक है, हिस्ट्री एंड ज्योग्राफी, ये पांच का पांच चैप्टर जो है, ये पांच का पांच जो आ, क्या कह सकते हो सब्जेक्ट है, उसको कंप्लीट करवाने का पूरा का पूरा जिम्मेदारी आपका मैंने लिया है और ऑलरेडी मैंने कंप्लीट करवा दिया है। इसमें सिर्फ लाइफ साइंस का कुछ बचा हुआ है और maths का कुछ चैप्टर्स बचा हुआ है जो कि कंप्लीट हो जाएगा। तो अगर एक बच्चा कोई ट्यूशन भी नहीं जा रहा होगा, ठीक है, इस ईयर में ट्वेंटी ट्वेंटी में अगर कोई बच्चा ट्यूशन नहीं भी गया होगा तो भी आई होप सो कि मैंने उनको इतना पढ़ा दिया है कि वो एग्जाम में अच्छा लिख कर आ जाए, ठीक है। बाकी इसके बारे में आप कमेंट सेक्शन में बताना कि क्या आपको हेल्प मिला, क्या आपको ऐसा लगा कि हाँ कोचिंग नहीं जाने से भी मैं आराम से भैया के वीडियोस देख देख कर सारा कुछ को अच्छे से समझ सकता हूँ। इसी तरीके से सेम हाल है ज्योग्राफी का, ठीक है, सेम हाल है ज्योग्राफी का। ज्योग्राफी का भी पूरा का पूरा syllabus जो है वो कंप्लीट syllabus टेस्ट के साथ और टेस्ट के साथ साथ ही साथ वहाँ पे आपको प्रॉपर नोट्स के साथ आपको वेबसाइट पे अवेलेबल है, तो आप वहाँ से जाके इसको इनरोल कर सकते हो। रीज़न क्यों है ये, ये क्यों पेड है, तो इसका रीज़न मैंने आप लोगों को बता दिया, ठीक है। अगर आप थोड़ी सी कंट्रीब्यूट करोगे, आप सिंपली ये सोचकर आप बाई कर सकते हो कोर्स कि यहाँ से भैया का कुछ ना कुछ हेल्प होगा, ठीक है।
इससे कुछ ना कुछ भैया को भी हेल्प होगा और मेरा तो हेल्प इसमें होना ही है। आपको ये सोचकर भी आप कोर्स बाई कर सकते हो। तो अगर आप कोर्स बाई करोगे तो दो फायदा होगा, एक तो ये कि उसमें आपका फ़ायदा होगा और दूसरा ये कि उस, उससे मुझको भी हेल्प मिलेगा और साथ ही साथ मोटिवेशन भी मिलेगा, जिससे कि हम लोग वेबसाइट को और अच्छे से डेवलप कर पाए, ठीक है, ओके। और अगर आप वीडियो अभी तक देख रहे थे तो आपको मैं छोटा सा एक और हिंट दे देता हूं, ठीक है। और वो हिंट क्या है? वो हिंट ये है कि जल्द ही आप हमारा ConceptEra <laughs> ConceptEra lite app को आप डाउनलोड कर पाओगे, ठीक है। ConceptEra लाइट ऐप को आप डाउनलोड कर पाओगे। क्या डाउनलोड कर पाओगे? ऐप को। यानी कि अब आपको जाकर गूगल पे सर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी ConceptEra, concept era dot in, ठीक है। आप डायरेक्टली ऐप डाउनलोड कर सकते हो और जब जैसे जहां चाहो वहां से आप पढ़ सकते हो, वहां से आप क्वेश्चन पेपर देख सकते हो, सोल्यूशन शीट्स देख सकते हो और भी बैकएंड में बहुत सारा चीज़ वेबसाइट में डालने के लिए रेडी हो रहा है, ठीक है। तो आप बिल्कुल भी टेंशन मत लो, मैं आप लोगों के लिए ही पूरा काम कर रहा हूं। बट देखो उसके लिए थोड़ा सा कंट्रीब्यूशन चाहिए आपका भी, तो मैं आपसे डायरेक्टली मांग नहीं सकता हूं कि आप मुझे कंट्रीब्यूशन दो। दैट्स वाई मैं ये दो कोर्स को फ्री नहीं रखा हूं, जिससे कि आपको मैं एक वैल्यू भी दे दूं और उसके बदले मैं आपसे थोड़ा सा मिनिमम अमाउंट चार्ज करूं, ताकि आपका भी काम आराम से हो जाए और मैं जो चाह रहा हूं कि एक बड़ा प्लेटफॉर्म मैं क्रिएट कर पाऊं वो भी सक्सेसफुल हो जाए। आई होप सो कि मेरी बात आप बहुत अच्छे तरीके से समझ गए हैं और आप लोग सभी मेरा हेल्प करने के लिए रेडी। और आप लोगों ने बाय द वे बहुत ज़्यादा हेल्प किया है, मुझे बहुत ज़्यादा हेल्प किया है, इसमें तो कोई पूछने वाली बात नहीं है, तो उसके लिए थैंक यू सो मच। और आप सभी को happy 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 new year. हालांकि मैं बहुत ज़्यादा लेट हूँ but still happy new year. और पिछले साल एक ही खुशी का रीज़न था मेरे लिए और वो थे सिर्फ आप लोग। आप लोगों के कारण अगर कोई मुझसे पूछेगा कि आपका 2020 कैसा था, मैं बोलूँगा अब तक का सबसे बेस्ट ईयर मेरे लिए 2020 था और इसका कारण, इसका पूरा क्रेडिट सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को जाता है। तो थैंक यू सो मच, आप लोगों ने मेरे लिए 2020 इतना बेस्ट बनाया। इसी के साथ मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखो और पढ़ाई करते रहो। Thank you.